हेलो फ्रेंड्स, बैक ऑफिस में एक पॉपअप मैसेज आया हुआ जिसके रिगार्डिंग काफ़ी सारे फाउंडर के मेरे पास लगातार मैसेज आए कि सूरज जी इसको एक्सप्लेन कीजिए। सो आज के इस वीडियो में उसी को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। जब आप बैक ऑफिस लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करते ही डैशबोर्ड पर वो मैसेज आपको दिखाई दे जाएगा फ्रेंड। और अगर आप अपडेट के टाइम में जाएंगे तो वहाँ पर Ash Mufareh Sir के टैब में वो मैसेज आपको दिख जाएगा, जिसमें Ash Sir ने दो तीन वीडियो के रिगार्डिंग सजेशन दिया। सबसे पहला वीडियो Mike Elis Sir का है। Mike Elis Sir के वीडियो को अगर आप क्लिक करेंगे तो Mike Elis Sir ने अपने वीडियो में लास्ट जो वेबिनार हुआ Ash Sir का, तो उसमें उनकी जो फीलिंग है, जो उन्होंने जो फील किया है, वो सारे पॉइंट को उन्होंने उस वीडियो में एक्सप्लेन किया है। दूसरा वीडियो Ash Sir ने रिकमेंड किया है, सजेस्ट किया है Red Sir का। Red Sir ने भी लास्ट वेबिनार का जो अपडेट था Ash Sir का, उसको वहाँ पे प्रेजेंट किया है, तो उसको भी Ash Sir ने सजेस्ट किया है देखने के लिए। तीसरा वीडियो है Lynn Mam and Ron sir जो वेबिनार करते हैं फ्राइडे के दिन, तो उस वीडियो को Ash Sir ने सजेस्ट किया है। वो तीनों वीडियो आपको बैक ऑफिस में मैसेज में मिल जाएंगे और वो तीनों वीडियो यूट्यूब पर लाइव है और ऑलरेडी पब्लिक है, इसलिए उन तीनों वीडियो का लिंक मैंने अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप यहाँ से भी उस लिंक पर क्लिक करके उन तीनों वीडियो को आप देख सकते हैं। और अगर उन तीनों के वीडियो को आप नहीं देख पाते हैं तो सबसे पहला वीडियो जो Mike Elis Sir का है उसको आप डेफिनेटली देखिए। और वो दोनों वीडियो यानी कि Mike Ellis sir and Red sir के दोनों वीडियो में दोनों वीडियो में आपको जो लास्ट वेबिनार में Ash Sir ने अपडेट दिए हैं, इन्फॉर्मेशन दिए हैं, जो नॉलेज शेयर किए, तो उन्हीं पॉइंट को Red sir and Mike Ellis sir ने शेयर किया। अब आप सोच रहे होंगे कि अपडेट तो मेरे को सारे मालूम पड़ गए हैं हिंदी हिंदी लैंग्वेज में, राइट, लेकिन अब अपडेट अगर मालूम पड़ गए हैं तो उन वीडियो को मैं क्यों देखूं? फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं अपडेट को कई बार देखता हूं। सबसे पहले तो Ash Sir को नाइट में लाइव सुनता हूं, उसके बाद पीटर सर के समरी को पढ़ता हूं, उसके बाद शाम को Neeraj sir and Dylan sir को सुनता हूं, उसके बाद उसी टाइम पे Marty sir, Red sir, Chris Johnson sir, इन सभी को मैं सुनता हूं। And Marty sir, Red sir ये डेली यूट्यूब पर लाइव आते हैं, प्रेजेंटेशन करते हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन डेली शेयर करते रहते हैं और मैं इनको डेली देखता रहता हूँ। सो जब आप डिफरेंट डिफरेंट लीडर्स को सुनते हैं, उनकी फीलिंग को सुनते हैं, उनके द्वारा दिए गए अपडेट, नॉलेज, इन्फॉर्मेशन को सुनते हैं, तो आपकी नॉलेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आप किसी भी पॉइंट के रिगार्डिंग कंफ्यूज नहीं रहते। आपका हर एक पॉइंट, आपका हर एक डाउट क्लियर हो जाता है। इसीलिए फ्रेंड मैं आपको एक अच्छी अपडेट दे पाता हूँ, क्योंकि पहले मैं सीखता हूँ, then आपको मैं एक्सप्लेन कर पाता हूँ फ्रेंड। तो डेफिनेटली मैं भी आपको सजेस्ट करूँगा Red sir, Marty sir, Mike Ellis sir, Neeraj sir, Dylan sir, इन सभी के वीडियो को आप देखते रहिए। जस्सी सर भी कभी कभी वीडियो को लाइव करते हैं अपने चैनल पे, उनको भी आप देखते रहिए। तो इन सभी लीडर्स को, जो भी हमारे लीडर्स हैं, एलसी मेंबर्स हैं, उनके वीडियोस को आप देखिए, उनकी फीलिंग को आप सुनिए, उनकी फीलिंग को आप महसूस कीजिए कि वो क्या कहना चाहते हैं। और ऐसा ने सजेस्ट किया है कि इन वीडियोस को, यानी कि Mike Elis Sir के वीडियोस को एंड Red Sir के वीडियोस को आप डेफिनेटली देखिए। दूसरा चीज़ ऐसा ने ये भी बोला है कि आप वीडियोस को देखिए और साथ में आप कमेंट कीजिए, आपको वो वीडियो कैसा लगा, वो फीलिंग सुन के कैसा लगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। वो कमेंट Ash Sir पढ़ते हैं, उनको कमेंट पढ़ना काफ़ी ज़्यादा पसंद है फ्रेंड। तीसरा चीज़ ऐसा ने यहाँ पे बोला है कि हमारे जो लीडर्स हैं वो लगातार आगे बढ़ते जा रहे हैं। सो डेफिनेटली हम सभी लीडर्स को, फाउंडर्स को लगातार आगे बढ़ते रहना है एक दूसरे के साथ में। और Ash Sir ने सभी लीडर्स एंड फाउंडर्स को धन्यवाद दिया, क्योंकि हमारे जितने भी लीडर्स एंड फाउंडर्स हैं सभी लोग अपना पूरा योगदान दे रहे हैं onpassive को डेवलप करने के लिए, onpassive को आगे बढ़ाने के लिए फ्रेंड्स। सो डेफिनेटली हमें onpassive के साथ बने रहना है एंड हमारे जितने भी लीडर्स हैं उन सभी को हमें देखते रहना, फॉलो करते रहना, क्योंकि जो नॉलेज और जो फीलिंग, जो इन्फॉर्मेशन वो शेयर करते हैं वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड। I hope ये सारे पॉइंट जो Ash Sir ने सजेस्ट किए थे वो मैं अच्छे से क्लियर कर पाया हूँ और आप लोग अच्छे से समझ पाए होंगे फ्रेंड्स।